खाने पेने की सिवाय तुछ और कुछ नहीं आता, मेरी बातों का तुछ पर कोई असर नहीं होता, तु बाहर जाकर क्या-क्या गुल खिलाता है, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, मैंने सोचा था, तु मेरा डिमांड ड्राफ बनेगा, लेकिन तु तो बाउंस होने वाला यह मोतर्मा कार्टिक की मा है, ICICI बेंक की मैनेचर, अपने बेटे को सुधारने के लिए ये दिन रात महनत करती है, लेकिन सब बेकार अरे रे रे शुरू कर दिया ना, अरे भागवान उसे नाश्ता तो कर लेने दो, अभी कहां इतना बड़ा हो गया है वो, बेकार में टॉर्चर करती रहती हूए इसे, आपका लाडला बेटा जो है ना, उसके लिए जुला लाइए और जुलाइए, पता नी ये कब सुधर इसे तो आपने सर पे चड़ा रखा है, कैसे बाप हैं आप, ये हैं कार्तिक के पिता, SBI बैंक में मैनेजर, कार्तिक इनका एकलोता बेटा है, इसलिए उसका सपोर्ट करते हैं और उसकी सारी मांगे पूरी करते हैं, क्यों भागवान, ये कोई मामुली माबाप की उलाद ह है क्या, शादी के दो साल बाद मिला तोफा है ये, और वो भी कहा, चेन नहीं रेलवे स्टेशन के वेटिंग रूम में, क्यों, मेरे पास नौकरी नहीं थी, तुमारे पास दौलत नहीं थी, शादी के बाद हम लोगों ने चेन नहीं रेलवे स्टेशन पे दिन कैसे अब जब मैं उसे नौकरी करने के लिए तो बताइए क्या गलत कह रही हूँ अब ये मेरी बात सुने के लिए तयार नहीं है इसकी नौकरी के लिए मैंने वक्त निकाल कर अपनी क्लोस फ्रेंड्स से सिफारिश की वहां इंटर्व्यू में जाकर इसने क्या कहा पता है अपको नाम कार्ते एंबीए फ्रेशर फादर और मदर का रेकमेंडेशन ये सब होते हुए भी मुझे कुछ सवाल दुख करना ही पड़ेंगे पूछो क्या तुम्हें लड़कियां बह सकते हों एक्स्क्यूज मी मैं कुछ पूछ रही हूं और तुम कोई जवाबी नहीं दे रहे बस मुझे घूरे जा रहे हो कुछ तो बोलो इस किताब में जो भी लिखा है कोई भी सिख सकता है अगर कोई कविता हो तो उसे पड़ भी सकता है लेकिन तुम्हारे सामने गर ताज महल आजाए तो तुम क्या करोगी देखूंगी नहीं देखती रह जाओ और वहीं तुम ने ताज महल की तरे खूपस हो रहे था इसके दोस्तों से मिलिये इतने बड़े खांदान का होने के बाद भी इसके दोस्त कैसे है इन तीनों को अपनी जिंदगी के बारे में कोई फिकर नहीं है लेकिन अपने हीरो के बारे में ये लोग क्या कहते हैं जरायनी से सुन लीजिए हाँ जी हाँ बहुत प्यार से पला हुआ लड़का है वो देख लफड़ा हो जाएगा हमारे लाख समझाने पर भी नहीं मानता वो उसके पिता ने उसे सर्पे खाना रखा है अच्छा मुझे पैन दिखाई आंकल ये लो सब दिखाईए ना अंकल अरे तुझे एक पैन चाहिए ना सब दिखाने की क्या ज़रूरत है ये एक ही पैन चाहिए लेकिन वह सबसे अच्छा हो तो तुभी लिख कर देख ले अच्छा कौन है अरे सबका इंग खातम करेगा क्या जादो कोई तो चुना इतने में से यही एक बैस्ट है और मुझे बैस्ट ही चाहिए सिर्फ पैनी नहीं यहां तक कि लड़कियों की भी वो चॉइस रखता है उसकी पैंट उसका शर्ट उसके शूज वाच सब कुछ बैस्ट होना चाहिए यही कहते कहते आज तक उसे कोई भी लड़की पसंदी नहीं आई जब वो 13 साल का था बेटा कार्तिक मैं मार्केट जा रही हूँ घर पे कोई नहीं है सुशिला अकेली है वो पेट से है अगर उसकी तब्यस ज्यादा खराब हो गई तो अपनी ममी से कहकर एंब्यूलन्स के लिए फून करवा देना मैं आधे गंटे में लोटाओंगी आप बेफिकर जाएंटी मैं संभाल लूँगा अगर उसकी तब्यस ज्यादा खराब हो गई तो अपनी ममी से कहकर एंब्यूलन्स के लिए फून करवा देना जल्दी गरो निकलो रुखो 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 क्या वेट करूँ तुम भी delivery patient को लेने आए हो है यार ऑफीस में फोन आया था मुझे पी उस लड़के ने फोन किया यह मरिक किया रहा है मुझे ज़रा वेट करो अरहे एक और अम्मी बूर क्युंकता है यह अपयों भी delivery patient लेने हैं इसलिए मैंने फोन करके बुलाया, तुम तीनों में ये बेस्ट है, मेरे फोन करने के दस मिनिट बाद ही यह यहां पहुच गए थे, तो जब भी तकलीफ शुरू होगी, मैं तुमें ही फोन करूँगा, अब तुम लोग जाओ याजे. मेरा दोस्ट भजपन से ही ऐसा है, मुझे ये बेस्ट चाहिए, वो बेस्ट चाहिए, ये बेस्ट चाहिए, कहता रहता है, और आजकल पता है उसको क्या बेस्ट चाहिए? लाइफस्टाइल चेंज करने के लिए दर शट भी खरीच सकता हूँ, लेकिन जीवन साथी को चुनने के लिए किसी एक को कैसे चुन सकता हूँ, क्योंकि मेरा जीवन साथी बिल्कुल मेरी पसंद के तरह बेस्ट होना चाहिए, अबे, सिर्फ तू ही नहीं, हर लड़का सो हे, मैं शर्ट भी अपनी पसंद का पहनता हूँ, जूता भी अपने पसंद का खरीदता हूँ, फिर लड़की अपने पसंद की क्यों नहीं चुनूँगा, मैं तीन अलग-अलग लड़कियों को पसंद करूँगा, और उन तीनों को एक साथ प्यार करूँगा, उन तीनों म तुम्हें शुभा देता है क्या मेरी लाइफ में कोई कंप्रोमाइज नहीं मुझे सब कुछ बेस्ट चाहिए तुम्हें बेस्ट चाहिए जो करूं मरसी मेरी, है जॉइस अर्ची मेरी, मुझे चाहिए चीज पैस्ट, जो भी चाहिद मेरा मैं तो गही करूं, हसीनों के संग मैं मैं तो हर पल रहूं हमmore Account Day जॉइस अर्ची मेरे, मिन माम जर्ची जडिया, मुझे चाहिए चीज पैस्ट, जो मैं तो चाहे कहीं भी जाओं तिल को ना रोक बाओं चाही ये चीज बैस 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 चाहे चाना, हलचेरी याओ, इंगर्ड य लिकोर याओ, चाह ही ये चीज बैस बहाँ हो मेरी जानम, बहा हो मेरी हमतं, और बहा हो बैस आलम, और श्पेशल आलम, चाही हे बैस पघ़ पत्पट पत्पट एत्पट इन भ मेरादी पन भी पन भी आमेरादी पर्मान भी आमेरादी । वोो वो झाल झाल हो एड़न में आपकी कनद़ pagan Japan ओमेरी करने में सब्सक्राइब मेरा चाहे तिल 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 ति जो भी चाहत मेरा मैं तो वही करूं हसी नौके संग मैं मैं तो हर पल रहूं हुआ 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 है ताइम हो गया जल्दी कर अरा रोग जा या दू तो बल जाने ले हुआ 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 हु चल यार चलते हैं अबे यार कौन है वो फिर शुरू हो गए नो टंकी अचाना बस आ गई चल ए तुझाना क्या को ऑई क्या रही है गुर के रहिए गुसा रही किया चला बस में आजा कि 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 सेट जल्दी बैट अबे और ते चल अबे क्या स्पीड है सारी सिस्टर गलती से हाथ लग गया मेरे सामने आते ही तुमेरा भाई बन गया पस्टाप पर कोई भी लड़की खड़ी होगी तो तुम उसके साथ जो मर्जी आये करोगे नहीं मैडम अगर तू मर्द का बच्चा है तो मुझे फिर से हाथ लगा हाथ लगा नहीं मैडम ए चाल मुझे हाथ लगा मुझे अभी हाथ लगा कर दिखा सॉरी मैडम किसी भी शरीफ लड़की को छेनने से पहले मेरा ये थपट जरूर याद कर लेना समझ गये लफ वांगे कहीं के अब ये क्या लड़की है यार एक्स्क्यूज मी अपना सर थोड़ा नहीं चेकर सकते हैं क्या यह कोई सिनेमा घर है क्या जो तुझे दिखाई नहीं दे रहा है मैंने देखो क्या सीडी में देख लेना सीडी में क्यों बीएफ सीडी में देख सकता है तो शादी सीडी में क तो अपने हाथों में भी नेल पॉलिश लगा ले ना क्या हुआ अब यहां वैसे कोई नहीं है कल मैं एक लड़की दिखी यार क्या लड़की थी पचास की स्पीड में दोड़ रही थी यार अच्छा दोड़ती गई हां मैं तो से चेस भी नहीं कर पाया यार है बताना इसे बतावर ना फोड़ दूँगा यह यह शादी रोग दो यह शादी नहीं हो सकते नहीं संदीजें समध कीजें कम से कम मेरी वाइब दोड़की यह शादी नहीं हो सकते यह कुछ नहीं सुनना दान बाजा बंद करो दो लाख रुपया अभी के अभी दोगे तो शादी होगी है चलोड़की मतामा जी बैठे रहे हैं सुनिए संदीजी मेरी पास सुनिए थोड़ा सा वक्त दे दीजी मेरी रिज़ा कुछ नहीं सुना रुख जाईए एक्सकीज देने की कोई जरूरत नहीं चलो जाओ सर तमीज से बात कीजिए कैसी तमीज काहें की तमीज पैसे बिना ये शादी नहीं होगी क्या कर लोगी तुम पुलीस में कंप्लेंड करूंगी उसकी बात पताए क्या होगा तुम मिलिटरी वाली है मैं भी एक आफिसर हूं मुझे कि दमकी दे रही है है हो निदर ला एक मिनिट आपको सिर्फ पैसा चाहिए है ना इसक्यूज मी एक छोटा सा प्रॉब्लम आ गया है दहेज की पैसे ना चुकाने की वज़े से ये शादी नहीं हो पा रही है ये शादी अच्छे से हो और कोई रुकावट ना आए इसलिए में यह अंगोठी दे रही हूँ आप लोग भी कुछ ना कुछ देकर मदद कीजिए लड़की है यार कसम खा यार इससे पहले किसी फिलम में ऐसा सीन नहीं देखा तुने सरोजा देवी की फिल्मों में कितनी बार ऐसा सीन आ चुका है लड़की पसंद क्या आ गई उसकी हर यह तरफ से मिलाकर हजार रुपै याद रखना इसमें तो कुछ कम है अपने पैसे भी देने जितने जेब में थे वह सब मैंने दे दिये ठीक से देखना तेरे पास होंगे और यार मैंने कहा ना मेरे पास पैसे नहीं है थैंक्स दोस्त मना करने के लिए थैंक्स कह रहा है पैसे नहीं है तो क्या हुआ अंगूठी तो है साले अरे क्या कर रहा है नहीं यार मेरे बाप की निशानी है अरे कहा ले जा रहा है अरे समझाना उसको समझाना नमस्ते नमस्ते कि थोड़ी कैसीए अ कि तुम लोग ने देखा वोलर की मुझे देखक रहसी बहुत बहुत शुक्रिया ये दो लाख से ज्यादा ही होंगे ये देने से तुम्हारी शादी जरूर हो जाएगी कोई प्रब्लम नहीं आएगी पैसो के कारण ही तुम्हारे ससुराल वालों ने बीच में ही शादी रोग दी थी क्या अब भी तुम उस घर की बहु बनना चाहोगी मेरी यंगूटी वापस करो तु ये शादी मत कर मैं तुझसे ही नहीं उन सभी लड़कियों से यही कहूंगी सिंदगी में शादी करना जरूरी है शादी वहीं करो जहां प्यार है सिंदगी में पहले प्यार और फिर शादी इस पैसे से तुम छोटा मोटा बिजनस कर ले न दो या तीन साल में तुम कुछ कमा भी लोगी और मनपसंद जीवन साथी भी तुम्हें मिल जाएगा क्या सूच रही हो थैंक यू प्रिया तेरे पास लाइसंस नहीं है हेलमेट नहीं है और घड़ी भी नहीं है पता है कोट में दुशे कितना फाइन बरना पड़ेगा सर यह सौ रुपय है रख लो ना थीक है सौ रुपय में मैं निप्टा लूँगा चल भाग भाग यार बड़ी मुश्किल से सौ बचा साथ लगते हैं और तुम लोग करेक्ट टाइम पर पहुंच आते हो यह देख आज का क्यलेक्शन तुने पैसे का नाम सुनते हैं यह मगर मची की तरह मुझ क्यों खूल लगता है तुम लोगों को पांच हजार रुपया देने के लिए तुम लाइसेंस लाना चाहता हूं का आरसी बुक बनाना चाहता है इसकी बारात की तैयारी भी करनी है कितने भी कोशिश कर लूँ पांच हजार वसूल ले एक्सिदेंट करवाएगा क्या टाइमिंग है यार बहुत सई तुम लगी है तेरे लिए कितनी अची कार आ रही है पांच हजार के लिए मुझे बली का पक्रत प्रोगे तेरे जिंदगी पांच हजार के लायक भी नहीं है तुम लाइसेंस प्लीज गुड्ट आरसी बुक वेरी गड़ इंशूरंस बड़ सर्टिफिकेट उसके बिना लाइसेंस में बड़ डिट सही है या गलती कैसे बता चलेगा चलिए दिखाईए वैसे मैडम आप जा कहा रही है मैं कहीं भी जाओ तुम्हें कोई प्रॉबलम नो प्रॉबलम आपके पास तो कार है आप कहीं भी कि क्या हुए यह तो एक सेट की गड़ी है वही शेर का बहुत पड़ा समय है मेरी नोकरट पड़ गई खत्रे में अरे उदेख क्या रहे है चलो इसको रोपो चलो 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 ऑप नवा पर अरे दो अरे क्या मेडम मैंने अपसे खाली खरचा पानी मांगा तो आप पूरी ग तरसल मेरे दोस्त की प्रॉब्लम थी उसके लिए पैसे चाहिए तो मैंने आपसे मांगे और आप अपनी चोड़ कर वहां से चली आई ये लीजे मेडम आपके कार की चाबी अरे अगर भी की मांगनी है तो रुमाल बिशाओ कुछ नो कुछ मेली जाएगा ऐसे तो मार खाओगे तुम लोग अपना मुव बंद रहा है और जाना अपना चाम कर चल्ट क्यों गड़की है यार यार कुमर यह प्यार और फ्रेंट्शिप में क्या फर्क होता है प्यार आंटी के बनाए हुए वड़े की तरह होता है कववा आके कभी भी उठाके ले जा सकता है लेकिन फ्रेंट्शिप जो है आंटी की तरह होती है जिसे कोई उठाके ने ले जा सकता यार मैंने डिसाइड कर डिया अटी को ठाका लाएगा अरे ऐसा कुछ नहीं है मेरी जिन्दगी में वो तीन लड़कियां आ गई है जिन से मैं प्यार करूंगा प्यार सिर्फ तेरी तरफ से भी उना चाहिए उसकी तरफ से भी होना चाहिए नहीं तो मुश्किल हो जाएगी यार तेरी बात वह समझ नहीं मैं समझाता हूँ जैसे दो धागे जोड़कर गाठ बनती है वसे दो दिल जोड़कर प्यार बनता है में लाव तू अपने ग्रह को कटिंग चाहे की परिभाशा बता रहा है क्या अबै तू क्या बंदर की तरह हस रहा है तू मेरी बात सुन चलो मान लेते हैं कि उस लड़ लड़कों से लड़कियां प्यार नहीं करती है बस यही बात है काले लड़कों से लड़कियां प्यार नहीं करती है ऐसा तुम लगों से किसने कहा कैसी भी लड़की हो उसे पटाया जा सकता है एक ही टेक्नीक है हर लड़की की कमजूरी जाननी चाहिए और फिर वैसा ही ट खापी गे सोजा चल जा चल रहे हैं कुछ तो बताओ ना यार तुने खाना खाया तुने खाया क्या है क्या मजाग कर रहे हो हां नहीं यार वो लड़की जो बस के पीछे भागी थे उसका नाम जयोती है जोती अच्छा नाम है लेकिन मेरे साब से वो तेरे लायक नहीं है यार वो लड़की राणी नगर के हाउसिंग बोर्ड में रहती है बड़ी फैमली है भाई है भाई का परिवार है यह है वो है यह सब क्या कहानी सुना रहा है यार उनके राशन कार्ट में इसका नाम नहीं करती है यार उसके भाई से इसकी तुलना क्यों कर रहे हो इसकी बात कुछ और है दूद घी मखन मिठाईयां खा खाके देखो इसको कैसा तकड़ा सांड हो गया अरे कितना भी तकड़ा क्यों नहीं हो उस लड़की को लड़कों से सक्ट नदफ रथ है अरे देखें को पूछ नहीं हो यार एक ही से प्यार करेगी उसी के साथ जीएगी अरे ऐसी बाते किसी शरीफ लड़की को शोभा देती हैं क्या पहले से अगर उसने किसी को दिल दे दिया हो तो एक लड़के से प्यार करना चाहती है इस लिए तू उसके रास्ते से अठ जा़ तू बता, बड़े घर की लड़की है, 500 करोड रुपए की इकलोती वारिस है, हम लोग 4-4 वारिस बैठे हैं, कोई पूछ नहीं रहा है, तुम करोणों को इकलोती वारिस के पीछे पढ़े हो, वो लड़की तीन साल पहले एक लड़के से बहुत प्यार करती थी, लेकिन उस धोका दे दिया, लेकिन अभी वो ऐसे लड़की की तलाश कर रही है, जो उसे सच्चा प्यार करें, लेकिन उस लड़की से मिलना आसान नहीं है, क्योंकि उसके घर के बाहर जबर्दस सिक्योरिटी लगी रहती है, फिर तू से कैसे मिलेगा, और वो दिन रात प्लबों में रिस्टराण में अपना वक्त दूसार भी रहती है, अरे तू उसके लायक नहीं है, उसे भूल जाना है, अपनी जिन्दगी में मैंने अब तक जो भी चाहा, उसे हासल किया, जीतना मेरी आदत है, हारना मैंने कभी सीखा नहीं, और ये भी जीत गया, तो बहुत बढ़ी आ होगा, कोशिश करने में क्या हर्ज है, हाँ, जोती रानी नगर से ठीक साड़े साथ बजे सर्विस बस से निकलती है, के के नगर, जीसे उतारना उत्रो, अलो, चलिए उठिये, अरे उठिये न, अब बैट जाएए, अब बैट जाएए, मुझे कोई प्रॉब्लम ने, नहीं, आप बैठिये न, कोई बात नहीं, बैठिये, no problem, मैंने कहा न, कोई बात नहीं है, मेरे यहाँ बैटने से आपको क्या तकलिफ पहले मेरे सवालों का जवाब दीजे उस खाली लेडी सीट पर क्यों नहीं बैठी मालो तुम वहाँ बैठी होती और मैं तुमारे बाजू में आके बैठा तो तुम केती ओ शरम नहीं आती क्या लड़कियों की सीट पर बैठने प पहले अपना टिकट लो उसके बाद दूसरे लोगों को सपोर्ट करना ठीक है जिधर देखो लड़की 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 मुझे लड़की जात से ही नफरत है लड़किया अगर दुनिया में नहीं होती न तो कितना अच्छा होता कंड़क्टर गाले रुकवाओ गाले पलट के पलट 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 वहाँ वहाँ अग्ने वाँ जात्री नहीं हाँ कि अपिए अपिए ना तुम जैसे खुबसूरत लड़की अपनी फ्रेंज के साथ बात कर रहे हो और मुझ जैसा ब्योगकूफ लड़का फोटो ले तो गुस्सा वाजिब है और आना भी चाहिए लेकिन मैंने आपकी फोटो क्यों ली बता है मेरे लिए कई जिगे लड़कियां देखी गई हैं मेरी माने भी मुझे पचास लड़कियों की फोटो दिखाई हैं पर मुझे कोई पसंद नहीं आई और जब मैंने तुम्हें देखा तो लगा कि तुम्हारे जैसे लड़की ही मेरी लाइफ पार्टनर बन सकती हैं मा को यह तुम लोगों ने अपना क्या हाल बना रखा है तुम लोगों ने बहुत खर्च करवाया यार वो तेजू आएगी यह कंफाम है जोनियार अमीर घरों की लड़कियां अपने दास साब करना बले भूल सकती हैं लेकिन फ्रेंड के साथ क्लब जाना किसी तूफान में भी होगे वह देखो आटो में आगे चलो चल्दी से तयार हो जाओ परे जल्दी जाके ग्रहक से रोकड़ा कैश ले ले अब यह किसको लिए तुमारा बेच करता हूं तुमारे हिसाब से तूहमें क्या समयते हैं जल लेकर फूंट इसे अंदर ले जाएं अंदर वैसे रोश्णी काम होती है किसी वो कुछ पता नहीं चलेगा चल ना यह छोड़ चल आज़ा कि अधिशेट जारा लूज है मुझे पता है आप बता सकती है ऐसा क्यों है अची अची ओ मैं गोड़ वाट्स हापनें है ज्या वा तुझे किसने मारा तुझे ओलना किसने मारा सुनाएन देता क्या किसने मारा तुझे बोल यह बीडू वो देख उसने मारा तुझे यह रूख इसने तुझे क्यों मारा शराब पिरा था लाइट आफ वा तो देख नहीं पाया मैं बाजू में लड़की बैठी थी उसपे मेरा हाथ लग गया बाद में मैंने उसे शौरी भी बोला था कि चोड़ना अगर तेरी Virgin को कोई चड़ेगा तो तो चौड़ देगा जंशे मार दूंगा मैं भी तेरी तरह कोई Girl Furn लाटा और उसे कोई चीड़ दा तो मैं उसे जान से मारएताइज अब लोग कोई से छड़ेगा तो मैं वहां भी जान से मार दूंगा एक हाथ में शराब और दूसरे में सिगरेट चुप करना यह सुनो ऐसी जगे पर आओगी तो ऐसी हरकते होंगी और ऐसी हरकते बुरी लगती हैं तो यहां पर आना भी मत मारने वालों को भी तकलीफ होती ह और मार खाने वालों को भी तकलीफ, बची गया इस बार, चल चलते हैं, चल जो मार तो देखा कर, सारी यार, क्यों, हम आये थे, किस काम के लिए, और क्या हो गया, माफ कर दो यार, हम, हे, क्या यार थू भी, तुम तीनों में से कोई भी नहीं समझता, तुम लोग मुझे बह पर मुझे ऐसी लाइस्टाइल पसंद है, मुझे चाय वाला, आट वाला, वो कॉंस्टेबल, तुमारे साथ रेकर में बहुत कुछ हूँ यार, आचा ये बता, तु इतनी गहरी सोच में क्यों डूँगा है, ने, तेरी बातों के बारे में नहीं सोच रहा हूँ, लेकिन अ उसे बखने दो तुम निकलो, बाप शेर, तो बेटा सवाशेर, तुमारी मा का बढ़बढ का बंध होगा, जब उस सो जाएंगी, जब तुमारी नौकरी लग जाएगी, तब बंध होगा, आज भी तुमारे इंटर्विव में लड़की रहेगी, उसे भी देखकर शेरोश अरे यार, ये तुँ वही है, लेकिन इंटर्विव, अगर नई ड्रेस नहीं देंगे, तो मैं इंटर्विव नहीं जाओगा, पहचाना मुझे, डिलिट किया की नहीं, अभी तक मा को दिखाई नहीं है, क्यों, छोड़ी सी प्रॉब्लम है, अगर मैंने मा को बता दिया, और मेरी माने तुम्हें पसंद कर लिया, और वो जित करें लेगी तुमसे मिलने की, और तुम्हें अपनी बहु बनाने की, तो प्रिया, प्रिया, सुनो महाशे, मैं तुम्हारा नाम तक नहीं जानते ही। मेरा नाम कार्तिक है, तुम कार्तिक हो या गुंड़ा स्वामी, इस नोट मयठीव मेरी सिंदगी में बहूत सारे प्रॉब्लम है, एक और नया प्रॉब्लम मत जोड़ो, ओके? जानता हूं प्रिया, तुम किसी अच्छी आदमी से प्यार करके उससे शादी करना चाती हो, यही तुम्हारा सपना है, और तुम्हें कोई ऐसा लड़का मिल नहीं रहा है, और तुम्हारी मा किसी लड़के को देखकर तुम्हारी शादी कराना चाती है, तुम सोच रही हो कि कि तुम्हें तुम्हारे सपनों का राजवार मिल गया, वो बहुत खुश हो जाएंगी, फिर बोलना मा एक ही रुकावट है, लड़का एक साल तक शादी नहीं करना चाहता, क्योंकि उसके पास नौकरी नहीं है, नौकरी लगते हैं, वो शादी कर लेगा, वन येर फ्री, तुम्हारा ये आइडिया अगर मैं घर जाके ट्राइ करूँ, तो क्या ममी मान जाएगी, वो पागल है क्या, अगर मैं अपनी मा से कह भी दूँ, कि मेरा प्यार मुझे मिल गया है, तो अगर उन्होंने कह दिया कि मुझे उससे मिलना है, तो मैं किसे ले तो अब तुम्हारे पास पुरे एक साल का वक्त है, मुझे पुरा विश्वास है, तब तक तुम्हें एक अच्छा लड़का मिल जाएगा, तब तुम अपनी मम्मी से कहना कि मम्मी, वो लड़का तो मैंने सिर्फ तुम से टाइम ले निकले खा था, पर आज मैं इस अबर दिये बगेर जा रही है, कार्तिक, क्या है, चलो प्यार के बारे में तो तुमने समझा दिया, लेकिन अपने प्यार से पहली बार कहा मिली, पूछा तो क्या बताऊंगी, एक मिनिटा, बैठो, किसली, अरे बैठो ना, मैं बाइक पर नहीं बैठ सकती, क्यों, बाइक हम जा का रही हैं, रुखो बताता हो, भजा लेट में रोकना, यहां यहां, क्या कहरे हो रुखो बताता हो ना, मुझे यहां के लाए हो, रुखो ना, प्रिया, मैं बस भी आता हूं, कहा जाने हो, अर्जिंटे, आदा हूं इन्फोसिस बेल्डिंग के बाहर पिंक लर की स्कट पहने एक लड़की खड़ी है वो ह्यूमन बॉब्म है वो छोड़िये आप अपना काम कीज़े अब लिए अब नगें अब लीचर के लागें के यह डिशे को बैख अबलेंगें आप से अरश में बतने करें नहीं शेटार्टी में आपके दिक भी कुलाओ ह mistakes पहाइक सबढूएं देख लेंग अब तू देख यह किने कोईادआ है हमें क्या करें पूत्म होके साथ कारें आप लोग्त तौर्प होक्त करेंए आप..? फुल्स को दो हैं नीडिक पिंट Sweat प्रिया क्या है प्रिया पतानी अचानक क्या हो गया मैं खुद नहीं जानती एक मिनट के लिए तो मेरी चान मेरी चान ही निकल गए थी अगर तुम वक्ट पर ना आते तो पतानी मेरा क्या होता जो इति करते दो है घब्रावत यह सब मैंने किया था तुम ये बात अपनी मम्मी से कह दे ना तुम उंसे ये कह दे ना कि अ pan иде you और पुलिस वलों ने तुम्हें घिर लिया तु में कुछ भी समझ भी नहीं आ रहा था तु में लगा जाने क्या होगा अचाना केक लड़के ने आकर तुम्हें बचा लिया और वही है तुम्हारे सपनों का राजकुमार तुम्हारी माँ भी बहुत खुश हो जाएंगी चलता हूं परिया ये क्या कर रहे अरे मान गई यार मेरी बात मान गई मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है उसका चेहरा गुलाब की तरह खिल उठा था तू देख ले ना मेरी जिम्दगी में उस सेट हो जाएगी संबल जाए कहीं ओवर ना हो जाए देख वो सामने भी खड़ी है अटो जोती है अटो रोग मुझे लड़की जाप से नफरत है कहा जाना है मेडम शिवा जी ने दर दुनिया में औरत ना होते तु कितना अच्छा होता अरे क्या हुआ यार अरे जरा सामने देखना ट्रैफिक पुलिस है स्टेपनी पर बठाकर ले जाओंगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी सौ की पति देनी पड़ेगी या फिर लाइसन्स मेडम आप जड़ा एड़ेस कर सकती है हां मैंने बात कर लिए पीछे बैट जा जा अरे जाना यार सुन है सिगनल के उस बार मिलता हो वहां तक पैदल जा रहा हूं मुझे लड़कियों के पास बैठना अच्छा नहीं लटता है जानत करके इसको आटो में बिठाया तुम दोनों की सेटिंग भिडाने में लगा था और इतने में तुम्हारे पता नहीं क्या सिंग निकल आए तू एसा क्यों कर रहा है यार तू नहीं समझेगा तुम लोगों नहीं कहा था कि इस लड़की को लड़कों से नफरत है और एकिया सअध्य के जैसे चला रहा है हो के अर बदलो थोड़ी चलाओ ये कहीं वो सेट ही तो हम लगों को फॉलो नहीं कर रहा है क्या बात कर रहा हैं सेट हमें फॉलो क्यों करेंगा यार सेट की गारी तो नहीं लगती सुन दो, सुबह उस गाड़ी से भीड़ा था न, लगता है वो ही फालो कर रहा है, तू इतने विश्वास के साथ कैसे के सकता है कि भई फालो कर रहा है, तू इतने सालों का तद्जूर्बा है मेरा, पैसे वालों का कोई भरोसा नहीं है, मुझे लगता है कि वह हमें फालो कर मैं चीज कर रहा है अभे परवाएगा क्या यार तबाल के चला अरे फिड़ेगा मैं भी सी लागेगा हूँ तो मैं क्या मलेश्या से आया हूँ मेरे डलक पर ध्यान मत दो जरा उनकी हालत देखो अभे कौन है तेजु अभी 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 तेजु यह यार उठाश को चल जल्दी उठा अरे कुमार यह लड़की कोई रिलाइंस है क्या नहीं बीसनल है रिलेशन कहना नहीं आता है तो अंग्रेजी की मा बेन क्यों कर रहा है अच्छा दोस्त मैं डॉक्टर को बला कर लाता हूं है चुपक यार कहीं इसकी याताश तो नहीं चले गई ना मुझसे पूछा बताओ ना मुझसे पूछा क्या तुम भी हुश थी कैसे पूछ सकता था ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश मत करो एक्सिडेंट की जगह कुछ देर और रहती तो अपने आप हुश आ जाता इस तरफ भी जहां देखो मरीज अब सोचती हो तो मुझे शीष शीष क्या कर रही है सुन यार एक तो तुने इसकी मदद की और यह तुछ पर ही चला रही है कहीं यह पागल तो नहीं है चुपकर यार रोयल है क्या रोयल है ज़रा उदर दें गोविंदा के जैसे चट्टी पहनी हुई तुम नहीं आई थी क्या बला नोटन की बाज है आई थी अच्छा वो तो ठीक है पर तुम चेस क्यों कर रही थी योही क्लब में तुम अच्छी ड्रेस में थे और काफी हाइफाई लग रहे थे लेकिन आज मैंने तुम्हें खाकी ड्रेस में आटो चलाते हुए देखा य एक हमारे परोस में भी है लोकल बा बिल्कुल कल ऐसे ही मूड हो गया कि चलो देखते हैं कि अमीरों की लाइफ स्टाइल होती कैसी है तो यूहीं चला गया तोस्तों ने जित खिया था जिया उसके लिए आटो का आर्से बुक गिर्वी रख दिया था आटो का आर्से बुक मुट बनाने के लिए तो आपने काट दे दिया चखने के लिए और फ्रेंड्स के लिए अलग काट देंगी तुपकर जाया से थैंक्यू सो मच तॉम चले माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया सॉरी क्यों कल मुझ से बहुत बड़ी भूल हो गई थे पर मेरा मतलब वो नहीं था बब में आने वाली हर लड़िक्यों को मैंने गलत समझ लिया था बहुत कुछ कह दिया था मैंने मुझे ऐसा नहीं किना चाहिए तुमने जो भी कहा वो सही था यानि लड़के पिएंगे तो लड़कियों को भी पिना चाहिए लड़कियों को तो वहाँ जाना ही नहीं चाहिए एक तरफ वो अरत है जो अपने पती को अपना भगवान मानती है और दूसरी तरफ वो अरत है जो शराप पीती है और अंग प्रदर्शन करती है तु यहाँ क्या भाशन देने लगा कंटीनिव कंटीनिव और तों को इसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए मेरा पश्रे तो उस क्या नाम है उसका आर्यन नाम था उसका वह आर्यन साला तुम जैसी पढ़ेली की लड़की को बरबाद कर रहा है जहां से किर्यानी को देखो इंद्रागानी को देखो मदच रेशा को देखो शार्दा देवी को देखो वह भी तो औरत लोग का आदर करना चाहिए पता है तुम्हारे सामने इतना भाषन क्यों दिया इसकी पीछे बजे है जब लड़की और दोस्त की बात आती है तो मैं अपने दोस्त को ही चुनता हूँ मैंने क्लब में उस आदमी को सोना तुने यह सब किसने सिखाया तुझे अरे यार मैं इंटर्व्यू में गया था वहां उसने सिखा दिया तीन पहले से ही अब चौथी नहीं चलना यार चल बसकर पांच हजार के कपड़े में दिलवाय थे खाना खाने के लिए काम करना पड़ता है वो यह नहीं जानता इंटर्व्यू में गया ही नहीं आज के बाद मैं तो से कोई उमीद नहीं रखूगी छे फूट का गधा हो गया है इंटर्व्यू में क्यों नहीं गया तू अरे छोड़ो पापा आज तो मैंने तीन इंटर्व्यू अटें किये हैं तीन इंटर्व्यू अटें कर रहा तू लाँ फोन मेरे पास मैसे कह लाँ में गूट कॉछ दे कौँ विज दर्षण को रिखा रखांग म het कर न तर वहाई मेरी बीवी को-टेंशन दिया थेक नहीं होगा यह अपना फोर पकर और अंदर जाके बात कर जी पपाभा पापा अब तेसल बॉल दोबारा फॉन करेक्ट थेंक्स जयान बची अब बोलो फॉन क्यों किया था टूम्ने जैसे तहाटाय वाईसे मैं अंडिया अउन्ही क्या काईcco वो तूम से मिलना चाहती है मिलना चाहती यह स애 पाटीक कंच्रा किया। हुआ कि मिलना काती है。 भी मिलने कॉछ? ही कार्टीक। कि मैं वन्हार कुछ.. अबना भी त अब गश्यरниц ciekίν는데.. कirie थे तकूक्र सब्सक्रांद करनें थे तो आज सब सब्सक्रामाइब.. वो क्या है कि तुम्हारे घर में मैं पहली बार आया हूँ इसलिए मा का है जड़ा रुको बुलाती हूँ मेरा कीमती ड्रस खराब कर दिया देता हूं किज की बेवकूफ देख्या रहा है दूंक्या नाइस टाक अइनो तुम मो मा को बलाने गई थी ना क्या हूँ आई नहीं ममी घर पर नहीं है क्या अखेली हूँ तो फिर मुझे यहां क्यों बुलाया कॉफी शॉप में तुमने मेरा फोटो निकाला मैं ने तुम से उसे डिलीट करने के लिए कहा फर तुमने नहीं किया उस मिलना चाहेगी तो तुम आओगी या नहीं यही आजमारा चाहती थी और तुम टेस्ट में पास हो गए तुम जबान के वैसे पक्के हो क्या प्रिया तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है क्या ठीक है अब तुम जाओ क्या बात है अब जाओ ना ठीक है फर्स टाइम तुम्हारे घर पे आया हूँ चाय कॉफ एक लिए नहीं पूछोगी क्या वो कब पूछना चाहिए मैं अची तरह से जानती हूँ डर्वाजा उस तरफ है कार्तिक मेरी इस तरह से मदद करने में तुम्हारा क्या फायदा है बताओ न हमें घर किराये पर लेते हैं जब वो घर हमें पसंद आ जाता है तो उसे खरीद कर अपना बना लेते हैं उसी तरह इस वक्त तुम्हारे लिए किराये का सपना है और जब यह सपना हकीकत में बदल बसा लेंगे मेरे लिए रत्ती भर प्यार जगा तो अपना हाथ बढ़ा ले ना मैं उससे थाम कर तुम्हें सदा के लिए अपना जीवन साथी बना लूँगा कोई फिल्म देखकर आये हो क्या तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ है वरना यहां जब कोई नहीं है तो तुम मुझे यहां क्यों बुलाती हो सकता है तुम्हारी मा मुझे रेस्टॉरा में बुला ले लेकिन घर पे बुलाने का मतलब कुछ तो जरूर होना चाहिए डरो मत प्यार का इज़ार करने में प्रिया, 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 शुरू तो जाओ ओ हाए नमस्टे वेल्कम आपने मुझे यहां क्यूं बुलाया? पैसे वालों की तरह एक दिन पीने की तमंना करने वाली इंसान को क्यों ना एक दिनी सही एशवाराम के साथ जीने दिया जाये ऐसा मुझे लगा इसलिए मैंने यह कमरा बुग किया दिप्लोमाटिक स्वीट डिप्लोमेटिक स्वीट का मतलब। वैसे यहां पर आम लोग ठहर नहीं सकते, वी-वी-ाइपी लोग यहां पर ठहरते हैं और इस वक तुम यहां पर रहोगे तो मैं भी वी-ाइपी हूं क्या, अफकॉर्स यहां क्या कह रही है, जाह देखो अरे बापरे, क्या बाद है, क्या बाद है, क्या बाद है, कातिक, अब खुश हो ना, खुश, मैं, मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ, भगवाद, यहां सब कुछ आज तुम्हारा, मैं तुम्हें कर लेनी आओंगी, बाई, बाई, मैं जानता हूँ, धाय लाग से कम तुब बिलाने वाला है नहीं, फिर मैं क्यों चुप रहोंगा, तुम्हें पसंदा ही ना, कार्थिक, तुम सच में खुश हो ना, सुबह से आटो निगाल कर मेनाक्षी कॉलेज पैरेस काड़न सी साइड घूमते रहता हूँ, मीटर से दस रुपिया जादा मिला तो फिर कहीं भी जाने को तयार हैता हूँ, मुझ मामूली इंसान को तुम यहाला कर पूछ रहों कि, तुम खुश हो की नहीं, मेरे लिए तु ये सुर्ख से कम नहीं है, अब दे estar मेने तिरा किःतना बिल बनाया है, देख देख जल्दी देख, 2,40,000 का बिल फिर भी कोई फरक नहीं ये क्या है सुनो ये आप लोग क्या कर रहे है एक दिन का 2,40,000 का बिल आया है अरे तुम चुप रहो कमरे का बड़े सतर हसार प्लस सर्विस टायक्स सतर हसार सुनो इतने पैसे में बहुत बड़ा मंगला महिने भर क्ली कि राया पर सकता है सतर हसार चलो फिर भी ठीक है तुम लोग अंधा धून लूट रहे हो वो ठीक है लेकिन ये वाइन इसका तुमने बीस जार रहा है इस ब मेरे एरिया में बताता हूं काड़ी साइड में लगाओ मेरा खर यहीं है कि अब कि कार्थिक तुम खुश हुजाओगे यह सोच कर मैंने तुम्हें वहां बुलाया बुरा लगा हो तो आया एम सॉरी टेजु फोन पर तुमने बताया नहीं कि तुमने जो क्यों बोला और मैंने भी नहीं पूछा कि क्या काम है तुम मुझे अपना पांच मिनिट का वक्त होगी क्या अपनी साइकल देंगी यार अपनी साइकल देंगी यार अच्छे से बैठना यह आरि और अभी आच अपशे नुख भी के विझे PT तुम महां जे लुटॉ स्टाज कोत्त प्वस्टॉ सुक्तॉ सुक्त हुख operate कार्टिक, साफ, प्लीज़, आप अरे बैठो ना दादी, दो प्लेट इटली कार्टिक, मैं ऐसी जगह नहीं काती हूँ चटनी थोड़ा जादा डालना दोने में कार्टिक, ला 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 थैंक्यू, तुम भी लो ना थैंक्यू, सुनो कार्टिक, मुझे अच्छा नहीं लगेगा चलो खाओ, परे खाओ तो कैसा लगा? यह वो यह क्या है? टिश्यो पेपर जाद़ी कितना हुआ? 45 रुपेशा 45 रुपेशा पैसा लाना मैं भूल गया कार्टिक, मैं देती हूँ ना तुम जाओ बेटी, कार्थी को यहां सब लोग जानते हैं, तुम जाओ ना यही है मेरी लाइफस्टाइल, तुम्हें लगता है सब कुछ पैसे से खरीच सकते हैं? किस काम के लिए मांग रहे हो, यह भी नहीं पुछा संजो भया ने, और साकिल दे दी, पास में पैसा भी नहीं था, पर पेट भर के नाश्ता भी किया, डादी मा के गाड़ी पर, इसी तरह मेरे आसपास सभी बड़े अच्छे लोग हैं, शाहिद ये बाद तुम नहीं समझ पाओगी, दो लाग, चालिस जार रुपए खर्च करने लाएक इंसान नहीं हुआ, मैं ऐसा हुई नहीं, और नहीं बनना है, अगर मुझसे कोई भूल हो गई हो तो, मुझे माफ कर देना प्लीज, बाई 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 देचू, बाई, क्या चाल चलिए तुने कार्टिक, बहुत सही कार्टिक, बहुत बढ़िया दोस्त, तीनों करेक्टर मुझे सुपर बिले हैं, लाइब सेट हो गई है, यह रात अरे तुने ही, हाँ, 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 मैं चौनती हूँ, अरे लेकिन आज मैं तुझे नहीं मिल सकती, ठीक है, ओके, बाई, अज जोटी, हमेशा मुझे कहती थी कि लड़के पसंद नहीं, लड़के पसंद नहीं, तो फिर यह कौन है, हाँ, यार होगा, चुपके चुपके लव लेकर लिकर दो तुझे, आहर हुं, ते गुदुमें प्यार हो गया हो गया हम, हखाई है? ए तो, इससका बाए बॉक किया है हुए रॉक चुबध रॉक रॉक, आँड़से पचाह बोलना आ तो इसका बोडि गाड़ क्या है? बोलना नड़के लोग पासंद नहीं है क्यों पुरे हैं अपको मारेगा क्या हुआ है इसे ले जाता है ले जाता हुआ है हुआ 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 है घर का है बस थोड़ी ही दूरे अखेले चली जाओ कि अगर बो लोग दोबारा आगे तो हुआ है मैंना नाम जोती है अब तुम्हें मैंने पहली बार सिटी बस में देखा था तुम लड़कियों से नफरत करते हों मैं भी तुम्हारी तरह हूं तुम्हें भी लड़कियों से नफरत है चिछे मुझे लड़कियों से नफरत नहीं लेकिन लड़कों से नफरत है तुम लड़कियों से नफरत करते हो फिर भी आज तुमने एक लड़की की इज़त बचाई मुझे अच्छा लगा तुमने कहा था कि लड़कियों से नफरत करते हो, तब मुझे बहुत गुस्सा आया था, मुझे लड़कों से नफरत है, यह जानने के बावजुद भी, तुम्हें मुझे पर गुस्सा नहीं आया, आज से हम दोनों फ्रेंड बन सकते हैं, मैं तुम्हें अच्छे लगने लगूं की, प्लीज, प्लीज कहीं यार, तुम लोगों ने कहा था ना कि ना मुम्किन है, ना मुम्किन है, मुम्किन कर दिया, मेरा हाथ पकड़कर बोली, प्लीज, दोस्ती कर लो, और क्या-क्या कहा हाथ पकड़कर, उसने मेरा हाथ पकड़कर का हम दोनों दोस्त बन जाएं क्या मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी एकस्क्यूज मी इस तरह इतरा ना छोड़ कर तु किस खुशी में पी रहा है ये हमें बताय का क्या प्यार के खुशी में वो तीनों लड़कियां मेरे जाल में पूरी तरह से फस चुकी हैं अब मुझे ये देखना है कि मैं उन में से किस से शादी करूँ देख यार, जल्दबाजी मत कर कोई भी कदम बहुत सोच समझ कर उठाना कौन होगी यार तु ही बता ना यार रुक मैं बताता हो, हमने तीन अलग अलग लड़कियों का पता लगाया था मेरी सिलट की हुई लड़की से ही ये शादी करेगा इसमें कौन सी बड़ी बात है, मालनों वगर ऐसा हो जाता है तो आप क्या उसके लिए ब्रोकरी मांगेगा यार, तुम्हें उन लड़कियों में से कौन पसंद है यार, वो तेजू तुम्हें लाख ही नहीं उसके पास पांच सु क्रोड की दौलत है, जो मुझे नहीं चाहिए मुझे नहीं चाहिए ना, तुम सबको तो चाहिए ना यार, तेरा वो चाय का स्टॉल है ना, यार, लेडीज कॉलेज के बगल में एक कॉफी शॉप खुल ले ना, क्या बात है तेरे बड़े साब से बात करके, तेरा प्रमोशन करवा देंगे, हरे यार, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे कॉंस्टेबली रहने देंगे तो, तो तो आटो चलाता है ना, पहले चलाया करता था, आजकल तेरे साथ लड़कियों के पीछे चक्कर काट रहा हूँ, तेरे लिए, बीमडबलू कार दिला देंगे, हां, और उसमें टैक्सी का एक बड़ा सा बोर्ड लगा के, रोड पे चला, पूरे इंडिया में, बी तेरे लिए, बीमडबलू कार आएगी, मेरी रिक्षा खड़ी है कभी से, कभी से, कभी से, कभी से, ए भाई, पहले तो हमें सपना दिखाया है तुने, और आप रो रहा है? क्या है यार, एक ही लड़के से प्यार करूँगी, और उसी के साथ शादी करूँगी, बस इसी जिद में आड़ी है वो प्रिया, अभी तक इसी सपने में जी रही है वो, वो मुझे प्यार करने लगी है यार, नहीं यार, मिरे लिए प्रिया ही ठीक है, प्रिया ही मेरी नहीं नहीं मुझे पैसे नहीं चाहिए मुझे प्रिया चाहिए मुझे प्रिया चाहिए चाहिए कुछ भी हो जाए यार यह तो सच में हो रहा है अरी क्या होगा इसको यार यार वो जोती हमेशा लड़कों से नफरत करते थी, मुझसे मिलने के बाद वो लड़कों को शरीब समझने लगी है, लेकिन मैं एक फ्रॉड हूँ, जब उसे ये पता चलेगा तो उसका दिल टूट जाएगा यार, आप तो लगता है तेरे वज़े से हमें भी बहुत रोगन और यारрос आखरी तैरा अलवे है, लगता हमें कुछ करना पड़ेगा अब मुझे कहां ले जाना चाहते हो आहे चलनाय बताता हूं, हा तू क्या करना चाहता है, थू क्या करने बाले भाई है जर मों नहीं तो वो तो इसु करने एगा भूपर भार भारा भूपर भार भारा मेरा हो गया दिल तेरे ही प्यार में खो गया है दिल तेरा कसम से हो गया दिल तेरा ही दीदार चाहे हां ये दिल चाहत में तेरी तूपी हूँ ऐसी मुझको नहीं है खुद भी खबर लबना ये फीवर जाए ना फीवर छाया है दिल पे कुछ ऐसा असर दीवानी दीवान में हो गई तेर्चेनी विता भी है यारा दीवानी दीवान में हो गई यावन मेरा रोख मेरा तेरे लिए है ये खुस्न मेरा मैं हूँ यहाँ तू है कहाँ बाहे पुकारे ये तो आभी जा छाय लगा जादो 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 तेरी अजब जादश्या प्यार में तो जीन दे उड़े जीना भी दुश्पार हो प्यार में दीवानी दीवानी में हो गई पेचेनी बेता भी है यारा दीवानी दीवान में हो गई पेचेनी बेता भी है यारा Kartik, I love you. Kartik, I love you. Kartik, I love you. किलका मेरे कीरो है तू करपल मैं देखू सफने तेरे आये लाँ तेरे बिना तेरे बिना बाहर में तो आजा सनम प्यार करो खुलते सनम प्यार बिना जीवन में कुछ भी नहीं दीवाना मेरा हो गया दिल तेरे ही प्यार में खो गया है दिल तेरा कसम से हो गया दिल तेरा ही दीदार चाहे है ये दिल चाहत में तेरे तू भी हूं ऐसी मुझको नहीं है खुद की खबर लबका ये फीवर, जाए ना फीवर, छाया है दिल में कुछ ऐसा असाइड दीवानी दीपानी में हो गई, ते जैनी बेता भी है यारा दीवानी दीपानी में हो गई, ते जैनी बेता भी है यारा गुछ रगनाथन आप मुझसे बात करना चाहते थे ना, आप ही ने कहा था ना, कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे बताना, क्यों डाट, किसी ने मुझे उसके साथ देखा ऐसी कंप्लेंड किया गया यस डाट, आइम इन लव नाम है कार्तिक, बहुत अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है, आप उससे मिलेंगे ना, तो आप भी उसे पसंद करेंगे हमारे पास किसी चीज़ की कमी नहीं, लेकिन वो दौलत मन नहीं है, एक आटो ड्राइवर है उसे मेरी दौलत से कोई प्यार नहीं, मैं गलत सुचती थी कि दौलत ही सब कुछ है, लेकिन जब से मैं उससे मिली होना, तब से मुझे इस बात का हैसास हुआ, कि दौलत से सारी खुशिया नहीं खरीदी जा सकती उसने मुझे साइकल पर बिठा कर पूरा अलाका घुमाया, अजीब लगा, लेकिन धीरे धीरे वहां के लोगों का रहन सेन देखकर, मुझे कुछ-कुछ अच्छा लगने लगा एक गरीब बुडिया के स्टॉल से इडली खरीद कर खिलाई, मैंने सूचा कि मुझे वह पसंद नहीं आएगी, लेकिन मुझे बहुत अच्छी लगी डैड, वो जिस तरह से जीता है, छोटी-छोटी खुशियों को महसूस करता है, वो बात बहुत प्यारी लगी, उसके ज धोखा खाने के बाद दुबारा प्यार नहीं कर सकते, एक बार धोखा खाने के बाद दुबारा क्यों नहीं प्यार कर सकते, लेकिन प्यार में जीत होनी चाहिए, हार नहीं, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा जाए, इसलिए मैं तुम्हें समझा रहा हूँ बीटा, तुम ल इसलिए आचाना किसी चीज के बारे में तुरंत पैसला नहीं करता। चोटी-चोटी चीजों में भी बेस ढूंडने वाला अपने होने वाली बीबी को भी ऐसे ही सेलेक्टर लेगा। उसने तीन लड़कियों को सेलेक्ट किया है। उसमें से तुम भी एक हो। वही टेक्नीक वो तुम तीनों पर अपना रहा है। देखो। ये तुम और कार्थिक जब मिले थे। ये तुम से मिलने से पहले प्रिया के साथ। ये तुम से मिलने के बाद जियोती के साथ। मैं तुम्हें भुद्धिमान समझता हूँ। इसलिए ये बात यहीं खत्म करो। टेक केर माइडियर बाई। मैं दोनों ही खाम करता हूँ। मीटर से 10 रुपया जादा मिल जाए तो फिर मैं कहीं भी चला जाता हूँ। अगर मुझे भूलोगे हो तो मुझे माफ कर देना प्लीज। मुझे लेट हो गया। मेरा शटका है। इसने मुझे यहां के पुला है। सौरी तेजू मुझे लेट हो गया। ट्राफिक बहुत ज्यादा था ना। अरी बॉप रही तेजू आज रात को ना मैंने एक सपना दिखा। हम दोनों की शादी हो रही है। शादी के कुछ मेंनों बात तुम्हारा पेट इतना बड़ा हो गया। तुम कितनी अच्छी लग रही थी पता है। फिर तुम्हें अचानक दर्द शुरू हो गया। मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेके गया। बाहर वेट करने लगा। तभी बच्चे की आवाज आई। जोती। क्या केरक्टर है तुम्हारा। क्या समझते हो। तुम्हें सब कुछ बैस्ट ही चाहिए। पैर में पहनने वाले जूते और होने वाली बीवी। दोनों का कंपेरिजन एक जैसा। कैसी सोच सकते हो ऐसा। एक वाटो ड्राइवर हो, देसी दारू पीने वाले हो न। तुम्हारे माबाप बैंक के मैनेजर है। सी फेसिंग फ्लैट है, एक लाख की बाइक है। मुझे धोका दिया तुमने, अपने जाल में और दो लड़कियों को फसाया। चलो चलो ठीक है। तीन लड़कियों को पटाया है। उन में से एक से तुम शादी करोगे। फिर दूसरी दो लड़कियां तुम्हारी याद में गुर्टी रहेंगी। क्योंकि आयसा, सारे लड़के एक जैसे होते हैं। ए, चपकरना, क्या तुमने गलत किया, गलत किया कीरट लगा रखी है। काम की दलाश में लोग 4-5 कमपणियों में अप्लिकेशन नहीं देते हैं क्या। घर के लोन के लिए 4-5 बैंक में अपलाई नहीं करते हैं क्या। क्या, यहीं सोचकर कि कहीन कहीं तो अपना काम बनी जाएगा ना। तुम कब से कह रही हो कि लड़के ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं। कौन सी लड़की सती सावितरी होती है। किसी लड़के पर दिल आ जाता है। दो-तिन साल उसके पीछे घुमती हैं लव-लव करके, फिर एक दिन उसी लड़के से बोलती हैं कि अरे बापरे, मेरी मान नहीं मान रही, मेरे पापा नहीं मान रहे। और उसके बाद किसी अच्छे से लड़के के साथ शादी कर लेती हैं। ऐसा नहीं होता है क्या। उसके बाद लड़के लोग दाड़ी बढ़ाकर हाथ में बोतल लेकर कुट्पे किट्रे इदो दोर भटकते रहते हैं। हलो। आज कल की लड़के बहुत चालाख हैं और बहुत समझदार भी हैं। कितनी लड़कियां आती हैं और सब कस्मे खाती हैं। उनके कस्मों पर बरोसा करके लड़के उनके प्यार के चक्कर में पढ़ जाते हैं। और फिर वो कसम तोड़के निकल लेती हैं। जब तक मुझे लड़की पसंद नहीं आती। मैं ऐसा ही करूँगा। डबल रूट या ट्रिबल रूट में जाता ही रहूँगा। मेरी बात मतिरो, अपने बाप से पूछो। क्या हुआ। तुम्हारी मा को देखते ही, उन्होंने शादी भी कर लिया था। उससे पहले उन्होंने दस लड़कियों को देखा होगा। अगर वो गलत नहीं है, तो फिर मैं भी गलत नहीं हूँ। जी हाँ, मैंने तीन लड़कियों से प्यार किया है। और अभी इसी वक्त मैं तुम्हें रिजक्ट करता हूँ। बचो ही दो लड़कियों में से जो मुझे बेस्ट लगेगी, उससे मैं शादी करूँ। क्या कर लोगी तुम मेरा। क्या हो यहां से। मुझे सिखाने आई हो लड़कों के बारे में। अगर असली मर्द होना तो उन दो लड़कियों में से किसी एक से शादी करके देखाओ मुझे। देखना हो कि मैं तुम्हारी जिंदगी को कितना बतसूरत बनाते हूँ। क्यारी, दंकी दे रिये क्या। तुम रोगे, मेरे पेर पकड़के गड़गड़ा होगे। इस तेजा सुनु को तुमने ठुकराया है। मैं क्या चीज हूँ तुम्हे दिखाऊंगे। गुड लक। हलो, डॉक्टर, मैं कार्तिक बोल रहा है। डॉक्टर, फोन करना है तो ओबामा को करना है। प्रॉक्टर, मुझे बचालो, मैं आप कहीं इंतजार कर रहा हूँ। ठीक है, डॉक्टर यहीं पर रहे, उनसे बात करो। डॉक्टर से? हेलो डॉक्टर, आज कुछ तीन दिन हो गया है। कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मुझे बहुत डर लग रहा है। एक मिनट रुको, अननार से बात करो। हलो, डॉक्टर हलो, डॉक्टर हाँ, बोलिये। मेरी प्रॉब्लम सॉल करा दो, डॉक्टर प्यार के लिए ही जीना, प्यार के लिए ही मरना, जिसके लिए सब कुछ प्यार ही प्यार हो, ऐसे लोग प्यार में मर कट जाते हैं। अब कुछ समझ में आया तुम्हें? मुझे भी नहीं आया। आ के क्या होगा? समझ में नहीं आ रहा है। पागल बनकर घूम रही है, और तो और प्यार करने वालों को देखी नहीं पाती है, देखते हैं चड़ जाती है, हाँ जोती, मेरा दोस्त जिस लड़की से प्यार करता है, उससे अब कैसे मना के उससे मिलवाऊं समझ भी नहीं आ रहा है, इसमें तुम क्या कर सकते हो कार्तिक कर सकता हूँ प्रिया, लेकिन उस लड़के का फोटो लेकर उसके साथ दूसरी लड़की का फोटो जोड़कर वो उस लड़के को बदनाम करते हुए घूम रही है, अब करें तो करें क्या, अब आगे क्या होगा, दो फ्रेंड के बीच में अब तीसरी आ गई, मुझे अब क्या कहा तुमने, कुछ नहीं, हम कहीं बिचर तो नहीं जाएंगे न, मैं क्या पागल हूँ, कोई भी कुछ कहेंगा, और मैं मान लूँगी, तुम बहुत कन्फ्यूस हो गए हो, जोती, रिलाक्स कार्थि, I love you so much कार्थिक, I love you, जोती, कार्थिक, मैं प्रिया हूँ, Yes, how can I help you? मेरी बात का जबाब दिये भी न, अंदर चादिके, ओ, कार्थिक के माँ से कुछ काम होगा, तुम कौन हो, बेटा, बताओ तो तुम्हें कौन चाहिए, कौन ही लड़की, वही तो बाजू के फ्लेट हमारे जैसे इसलिए प्रोब्लम होती है, किसी और का घर समझ करा गई क्या? कौन है ये, क्या कर रही है? कौफी अचा है, ऐसे ही कुछ बना रही है, लगता है थोड़ी मेंटल है बेचारी, अरे बेटा, कौन हो तो उमा है? अस रही है, लगता है मेरा शक बिल्कु सही है, अब ज़रा चुप रहेंगे, कौन है ये हमें पता तो चले थेंक्यू, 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 थेंक्यू. वैसे तुम अभी तक बताए नहीं कि तुम हो कॉन. आफ सिर्फ कॉफी बीजी, पुले में. तुम्हारी तरह मैने भी नहीं पहचाना. अरे, लेकिन मेरी बात तो सुनी. लेकिन ये इसके बीबी की तरह सीधे उसके कमरे में गुश गई हाँ बता नहीं कार्थिक मा सोने देना मा कार्थिक उठो ना मैं प्रिया तुम या के रही हो तुम गुसा क्यू करते हो कुछ अजुन था फोन ट्रय कर रहे थी स्विच आफ बता रहा था इसलिए मैं यहां आगए और कोई रास्ता नहीं सुझा चाँ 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 अचली मैं जब से हाई हूं आंटी और अंकल यही पूछ रहे हैं कि मैं कौन हूं तुम ने क्या किया तुम्हारे मामी पापा को मेरी बनाई हूई काफी कैसी लगी कहा तुम्हारे लिए कौफी शॉप खोल के दे देंगे तुम मेरी मा के बारे में कुछ भी नहीं जानती हो मेरा फोन नहीं लगा तो क्या हुआ कुछ दिर बाद फिर से ट्राइ कर लेती घर प्याने की क्या ज़रूरत थी नहीं वो तुमने उस दिन जो फोटो दिखाया था अहां तेजू का था तो क्या हुआ तो क्या हुआ तीजू से में मिली थी जैसा तुमने कहा तब ऐसा कुछ नहीं बहुत अच्छे से बात की उसने उसने अच्छे से बात की? अहां कार्टिक बहुत अच्छे से बात की उसने क्या क्या कहा था? यो रेली लगी एक लड़का, एक लड़की से जब आँखों में आखें डाल कर बात करता है, तो वो सही है कार्तिक एक बहुत ही अच्छा लड़का है थांक्स कार्तिक की बस एक ही प्रॉब्लम है, वो अपनी मां से बहुत डरता है उसकी मा ने उसके लिए एक लड़की देख रखी है उसमें इतनी भी हिम्मत नहीं कि वो ये कह दे कि वो किसी और से प्यार करता है तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो, ये बात उसकी मा से कह दो फिर कोई प्राब्लम नहीं, तुम दोनों की शादी हो जाएगी और वैसे भी उसकी मा बहुत अच्छी है उसके घर जाने की बात कार्तिक को नहीं पता चलनी चाहिए भले ही उसका सपना तूट गया हो लेकिन दूसरों का सपना वो चाहती है कि ना तूटे तेजू की कहने पे ही मैं तुम्हारे घर पर आई थी अब मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारी मा को हमारे लव की बार में पता चल गया है अब कोई डर नहीं है जब मैंने तुम्हारी मा को पहली बार देखा तुम मैं कितनी खबरा गई थी पताए मैं क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा था, फर मैंने मैनेज कर लिया ओ शिट, अब मैं दूसरी वाली की प्रफ्लम में केसे समालू राइट राइट में लेना जोती, हम कहा जा रहे हैं बताती हूँ बाबा ये मुझे कहा ले आई ये क्या है जोती बताती हूँ ना आऊ ना कर ती ये कौन सी जगह है जोती दामाजी ये तुम्हरी ससुराल है नमसका ये वीर प्रताप का टूटा फुटा घर है वीर के घर में स्वागत है आओ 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 बैठो और कैसे हो सब ठीक ठाक हो सर यह क्या दमाजी सर कहके बुला रहे हैं हां तुम मेरी बहन से शादी करने वाले हो ना तुम दूले हो साले नहीं तो भाईया तो कह सकते हो अरे बताओ ना इसे धिरे धिरे ठीक हो जाएगा बुआ से शादी करने वाले हैं ना सबस्क्राइब यह क्या चोरों जैसा तुम लोग वहां के उखड़े हो दमाजी अधा यह कोन है आजा आजा अंदर आउ अंदर आओ मेरे ही आद्मी है दमाजी है भाई, सारे लोग आ चुके हैं, आपका इंतजार हो रहा है तुम जाओ, मैं आ रहा हूँ, जाओ, जाओ दमाजी, चलिए कहाँ चलिए सर बताता हूँ, दमाजी सर, सर दमाजी मिला इंसे हाथ दिखा गया अभी नंदन करो सबका दमाजी है जोती के होने वाले पती जोडी बहुत बड़ी आए भाई अरे, ये क्या हाथ नीचे क्या वाए रहा हाथ उठाओ, अभी नंदन करो सबका आ, दमाजी है ये जोती, लड़का बहुत अच्छा है सिंदगी पर साथ निभाना देखा न दमाजी इतनी भीड को देख कर क्या सोच रहे हो आप कि मैं आपको डरा रहा हूँ नहीं दमाजी, मेरी बैन है न, मेरे गाउं की लाडली भी है इसलिए पहचान करवाना जरूरी है अब घबराइये मत ये जो, चार सो लोग है इने, मैं समालता हूँ लेकिन ये चार सो लोग अब आपको समालेंगे ये सब इसी गाउं में इधर उधर बसे हुए है ये सब मेरे लिए काम करते हैं चोटा सा काम है हाथ पैर तोड़ना, सर काटना मेरे बहुत वफादार हैं ये लोग मान लो तुम्हें किसी और लड़की के साथ देख लिया तो काट डालेंगे ये या कोई लड़की, तुम्हें परिशान करने लगे जैसे बस टॉपर मेरी बहन को किसी ने छेड़ा था उन्हें ये बात पता चल गई न, तो उसके साथ उसके परिवार को भी घर से उठा कर गायब कर देंगे पता नहीं चलेगा पैचान लो इन्हें, अरे समाल के दमाजी, अंदर आजाओ दमाजी, मैं आपका बहुत शुक्र गुजारूँ मेरी बहन को न, लड़के लोग फसंद ही नहीं आते थे पचपन से बिना माबाप के पली है न, उसके बाद मैंने और मेरी बीवी ने इसे माबाप की तरह पाला मैं थोड़ा तेड़ा आदमी हूँ, इसलिए थोड़ा डरती है, इसे मर्द जाती से ही न अफरत है लेकिन जब से तुमसे मिली है न, लड़कों के बारे में अच्छा ही अच्छा कहना शुरू कर दिया इसने और दामाग जी, मैं इसके बारे में इतनी बाते कर रहा हूँ, इसे आप बुरा मत मानना क्योंकि मेरे लिए मेरी बैनी सब कुछ है जाओ, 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 उसे छोड़के आओ, बहुत प्यारा दामाग कार्तिक, मैं तुम्हें यहां अपने घर क्यों लेकर आई, पता है तुम्हें तेजू से मिली थी, यह बात तुम्हें कैसे पता चले, कुछ नहीं, मैं तो ऐसे ही पूछ रहा हूँ कार्तिक के जैसा कोई दूसरा लड़का मिल ही नहीं सकता, मेरी पसंद कोई और था, लेकिन मेरा सबसे अच्छा दोस्त कार्तिक ही था, देखा जाए तो उसके दोस्त बहुत ही लिमिटेड है, मैं जानती हूँ, तुम दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हो, इसलिए यहां आई हो, पता नहीं क्यों, कार्तिक को मेरी बातों पर विश्वास ही नहीं है, क्योंकि वो लड़कियों को पसंद ही नहीं करता, उसके घरवाले उसकी शादी कराने के लिए कब से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो शादी करने के लिए तयार ही नहीं, इसलिए घरवाल मैं अपने भाई से मिलाने के लिए तुम्हें क्यों लाई आज तो पूरा गाउं चान गया हमारी इस रिष्टे के बारे में मैं तुम्हारी हों कार्थी आजनी नाइस वेलिन देख लिया ना बूझे नेचा दिखाने का नातीज़ा क्या ब्रियान प्लान था तुम जो सोच रहे हो वह मैं नहीं गरूंगी जो मैं करूंगी, वो तुम सोच भी नहीं सकते हैं। तुम दस चाल चलोगे, तो मैं 11 चाल से मात दूँगी, मेरा नाम है तेजु। वैसे ये बात गलत भी नहीं। मेरे हिसाब से तो रिया को तुम्हारी इमा बहुत मानने लगी हैं। और जोती का भाई तुम्हें डमान। इंट्रेस्टिंग है न। तुम्हारी ये शर्ट एक दिन उतर जाएगी। और तुम सड़क पर आ जाओगे। आना पड़ेगा। अब तुम्हें पता चलेगा। कि लड़की क्या होती है। पता चलेगा तुम्हें। जाओ। जाके सोचो मेरे अगली वार से कैसे बचना है। एक हिंट दे सकती हूँ। अगला वार प्रिया होगी और मेरे प्यारी दुश्मन तुम होगे। काव कैसे कहां पर होगा। सस्पेंस। गुट लाक। प्रिया होगे। प्रिया होगे। जीने कालेले मजा प्यारी कर ले तू खता प्यार में तू तोड़ दे हदे। आवारा बातल कू मैं दीवारा पाकल कू मैं भूल जा भूल जा तू मुझे। छाई है बेतादी हो रही बेचनी। छाई है कैसी ये मद होशी। कैसी है ये तड़क। मीठी सी है कसक। काबू अब दिल पे मेरा रोहा नहीं। ये प्रेम का है असर रहना खुद की खबर। जाए जहां भी नजरे आदा बस प्यार ही नजर। आसा नहीं ये सफर शोलों की है ये ड्रगर सोणी है। अगला वार रिया होगी और मेरे प्यारी दुश्मन तुम हो गए। मैरे प्यारा खिराडी आउट हो गया। अब तो टीम गई कांसे है। अब तो आगे कोई खेलने और नहीं बचे। अब क्या करेंगे। प्रिया, बोलो प्रिया। मुझे कुछ बात करनी है। मुझे मिल सकते हूं पुराने में। आता हूं प्रिया। अब तो तेरे हालत लग गई। मर गया तू। अब तू मरेगा बेटा। अब तू मरेगा। कहां है नजर नहीं आ रही। यहां मंदर में क्यों बलाया तुमने। आओ बताती हूं। कार्थेक। मैं बचपन से ही एक सपना देखती आई हूं। जिससे प्यार करूँ उसी से शादी करू। मेरी ज़र पर मेरी दोस्त लोग, सभी मुझे भागर समझते हैं, ऐसा नहीं हो सकता यह कहते रहते हैं। उस वक्क मेरा दिल बहुत दुखता है। जब ही मैं उदास होती हूं यहीं पर आती हूं। यहां पर आते ही मेरा दिल विश्वास से भर जाता है लगता है सपना ज़रूर पूरा होगा इसलिए मैं यही चाहती थी कि तुम भी यहां एक बार ज़रूर आओ यह बगवान जय बगवान कौन कि तुमने मुझे प्रपोस कि और मैं आसानी से मान गई मान लो अगर मैं ना कर देती थो तूम क्या करते बाताओ ना कारटे अगर मैं नहीं मानती थो तूम क्या करते बताओ ना करते हैं कि अब बताते हो या नहीं मैं यही करता मतलब अगर तुम ना करती तो हो खामोश रहके तुम्हारे पीछे पीछे पागलों के दर्फ भटकता रहता एक नैक दिन तुम्हारा दिल फिखलजाता काके क कर देक ciao कर दों पैद मानलों में स्वार्थी होती स्वार्थ में तुम्हें ना कहते थी तो तुम क्या करते सोच को बताना कार्थिक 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 काहां चले गई थे मैं परिशान हो गई थी अगर तुम ना करती प्रिया तो इसी तरह तुम्हारी नजरों से दूर चला जाता तुम मुझे ढूनती रहे जाती जिस तरह अभी ढून रही थी है ना नमस्ते अंकल ओके ओके कौन हो तुम कौन है जी हाथ में दूद का पेकर तो नहीं है अब घबराये मत मैं प्रिया की तरह कौफी बनाने नहीं आई हूं मैं कार्थिक की फ्रेंड हूं दो मिनिट चाहिए उससे मिलके चली जाओंगे अब तक सो रहे हो अगर मैं तुम्हारे प्यार को ठुक रहा देती तो क्या तुम इसी तरह चैन से सो रहे होते मेरी घूम घूम के मेरे पास मेरे घर के चक्कर लगा रहे होते हैं हम्, क्या टाइमिंग है यार प्रिया विचारी रात बरवाँ, सो ही नहीं पाई और तुम यहां नौ बजे तक सो हुए पड़े हो उसे तुम मैनेज कर लोगे, ये तो मैं जानती हूँ लेकिन जोती के भाई से तुम किस तरह पीछा चुड़ाओगे हां सब ही लोग तस बजे तुम्हारे घर में आने वाले हैं, सोच रहे हो किस लिए रिष्टे के लिए यार, आप सिर्फ एक ही घंटा बचा है, रेडी हो जाओ को गेट रेडी क्या बात है ता माजी, क्या हुआ सर, सर, सर मैं जोती से प्यार करता हूँ, आप से भी प्यार करता हूँ, सर, सर आप मेरे घर मताईए, मेरा विश्वास कीजिए, सर रुको, मेरे जाने से तुम्हारे प्यार का क्या लेना देना जोती, तुम्हें मुझे पर विश्वास है ना, प्रीज जोती, शादी के इतनी जल्दी क्या है, मेरे पास तो नौकरी भी नहीं है, थोड़ा वग दो, जब तक मैं नौकरी ढूल लूगा, पहले मैं अपने घर में बात तो कर लूँ, उसके बाद रिष्टी की बात कर ले न सर, सर, आज घर में बताये सर, और रिष्टी की बात अभी मत कीजे, समझने की कोशिश कीजे सर, मेरे पास नौकरी तक नहीं है, जोली समझवाना इन्हें, सर, शलता हूं सर, अभवान बचाना, वाप रे, क्या हो गया दमाज जी को, मैंने कब कहा कि दमाज जी के घर पर ज आसा ही होता है, ना कहने का मतलब हां होता है, हां का मतलब ना होता है, घर पर ना ओ इसका मतलब, घर पर आओ ऐसा होता है, रिष्टे की बात ना करो मतलब, रिष्टे की बात जिल्दी से करो, मेरे बीना अब वो शायद रह नहीं सकते हैं, इसलिए जल्दी ब्याकर ले जा न चाहते हैं चलियो ना भाई हाई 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 हाँ हाई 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 रहे तो हृष हाई है और माद जी और दो मेरे घर पर आकर रिष्टे की बाद मत करो मैं समझ बेटा मेरी बेन उसे पसंदी नहीं होगी तब मेरी बेन ने समझाया प्यार में ना का मतलब हाँ होता है ये पड़े लिखों की बाशा मैं क्या जानू हमारे बाप दादा के जमाने में जिसके साथ बान दिया जाता था ये तो शादी नहीं करना चाहती थी इसने हाँ कर दी इसलिए रिष्टे की बात करने क्ला दुए है अच्छे से पागार में अच्छी सी नौकरी पे लगादूगा मेरी बाइन के होने वाले तुम जिंदगी हो तो मैं तमारे लिए यह ही नहीं करता क्या और मुझे भी तुम जैसे दमाज चाहिए था अरे बहन जी आप इती खामोश क्यू है कुछ कहिए न कौन सी ब्रांच में आप अशोक नगर अशोक नगर ये तो अपना एरिया है कोई भी प्राब्लम हो बता दीजेगा काट के फेट दूगा जालो को और भाई साव मैं काम नहीं करता बेकार हूं मैं अभी वैसा ही हूं काम तो कुछ करता नहीं फिर भी फुर्सत नहीं है मेरी तरब से कोई दिकत नहीं आप जब कईये शादी हो जाएगी अच्छे परिवार में इस तरब मेरी बेहन का रिष्टा जूड़ना मेरे लिए सोभाग्य की बात है हां फिर मैं चलू चलो चलो आओ आओ नमस्ते चलती हो माजी यह सब क्या है आप तो खुश हो ना मर गया है सबसे पहले एक लडगी आई उस ने काफी बना के पिलाई उसके बाद दूसरी लडगी आई उसने काफी बनाने के लिए नहीं आई है उन दोनों लड़कियों के बाद तीसरी आई, पूरे काहवालों के साथ, और उसका भाई कह रहा था, कुछ प्राब्लम होगा तो बताना, मैं उसे काट के फेक दूँगा, अब आप ही बताए, अब मैं क्या करूँ, सिर्फ तीन ही है, या और भी आना बाकी है, मुझे इस बा पापा देल, अंकल, तुम मेरी बुआ से शादी करने वाले हो ना, अब तुमने उसका धिल तूड़ दिया ना, वहा दो, शादी के नाम के अच्छी फ्लाटिंग चालू कर रखी है तुमने है, एक काम कर, एक चौती लड़की पता ले और इन तीनों की कहा ने उसे सुना याद रखना, पून क्यासू रोएगा दो, पून क्यासू क्या हो, मुझे टूपीस में देखकर, कहीं ये तो नहीं सोच रहे हैं कि मैं ही बैस्ट हूँ तेजू, मुझे माफ कर दो, मुझे बहुत डर लग रहा है, एक एक पल, एक एक सेकेंड, अब आगे क्या होगा, क्या होगा, ये ही सोच कर घुट रहा हूँ मैंने पाप किया है, लेकिन मैं तो तुमसे माफी मांगने के लायक भी नहीं रहा, ये सब मैंने आकर क्यों किया, मुझे अपनी गलती का एसास हो गया है, तुम ही बताओ, अब मैं क्या करूँ, तुम चाहो तो आज से ही जोती प्रिया सब से मिलना बंद कर दूँगा, मेर प्लीज टेचू, इस तरह से गड़गड़ा के तुमसे माफी मांगूगा, यही सोच रही हो न, चैल हवान दे, एक बात बताओ, तुम तो पढ़ी लिखी हो न, जब एक लड़का, तीन तीन लड़कियों के साथ प्यार का खेल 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 रहा है, तो क्या उसे आने वाली म पुछ करने से पहले सोचता हूँ. पर तुमने नहीं सोचा क्या? हाँ, मैं मानता हूँ कि तुमारे पास करोणों की दौलत है. और मेरे पास तो कुछ भी नहीं है. लेकिन फिर भी मैं एक लड़का हूँ. तुमने मुझे क्या उल्लू समझ रखा है? अब एक बात समझ लो, तुम न, मेरा कुछ नहीं बिगाड सकती, एक बात और, जोती और प्रिया में मुझे जो भी ज्यादा अच्छी लगी ही, मैं बस उसी से शादी करूँगा, मैं चाहे ये करू, मैं चाहे वो करू, मेरी मर्जी, मैं इतनी दूर से आखिर यहां क्यों आ हां, मुझे टूपीस में देख कर बेश तो नहीं मानने लगे, अरे जा जा, बेवकूफ कहेंगी, तू चाहे टूपीस में आजा, या सिंगल पीस में आजा, रहेगी हमेशा डमी बीसी, हां, और हां, थोड़ी तहजीब सीख ले, लड़कों से अपना जिस्ट चिपाया कर चलता हो, जब एक लड़का, तीन-तीन लड़कियों के साथ प्यार का खेल खेल रहा है, तो क्या उसे आने वाली मुसीबतों का अंदाजा नहीं होगा, हां? वेट, कहां जा रहे हो? अपने भाया को बताने चारी हो? क्या होगा उससे? वो अपने गुर्णों से बोलके उसे मरवा देंगे? मरवा देने से, प्राप्डम सॉल्व नहीं हो जाएगी, उससे मारो, तुम्हारा किया हुआ हर वार, उससे बीड़कों से बोलके उसे मरवा उसे जिन्दगी भर याद रहना चाहिए। लड़कियों को क्या वो इतना फाल्तू समझता है। वो अपने आपको ओवर स्मार्ट समझता है। क्यों? हम लोग स्मार्ट नहीं है क्या? तब भीर मैं क्या करूँ? कल तुम जब उससे मिलोगी तो भीर भर वाले लाकी में मिलो। सच धज के बालों में गज्रा लगाके जाओ। और उसी की चाल चाल। हम दोनों कहीं भी छड़ना जाएं। इस बात का डर लग रहा है कार्तिक। क्या कह? उससे कहो के मेरे भाईया ने इस रिष्टे को ठुकरा दिया है। नहीं कार्तिक, मेरे भाईया ने हमारे रिष्टे को ठुकरा दिया है। खुश हो जाएगा, आगे कुछ नहीं कहेगा। चहरा उतार के ये भी कह सकता है कि क्या मैं तुम्हारे भाईया से बात करूँ मैं तुम्हारे भाईया से बात करूंगा जोती मना कर देना नहीं करती उससे कहना किसी के भी कहने पर वो नहीं मानेंगे अब उन्हें कोई भी मनाएगा तो भी वो नहीं मानेंगे वो पूछेगा कि अब हम क्या करें, तब उससे कह देना, हम दोनों चुपके से शादी करके, सीधे उनके सामने खड़े हो जाते हैं, तब तो उन्हें मानना ही पड़ेगा, तब वो कहेगा नहीं नहीं, ये खलत बात है, मैं ऐसा नहीं करूँगा, तब तुम्हें अपना खे कर लेते हैं, हाँ, चुपके से मंदर में शादी कर लेते हैं, अब तुम क्या सोच रही हो, हम दोनों प्यार करते हैं, शादी करना चाहते हैं, इसमें हर्स क्या है, अगर तुमारे भाईया नहीं भी मानते हैं, तो वो क्या कर लेंगे, उनके पास कोई रास्ता नहीं है, का कल छे बजे मंदर में पहुच जाना हूँ, वही मिलूगा। ओके, मूवी प्लान कैंसर। बाई। जोधी, तुम बहुत अच्छी लग रही हो। इस गजरे के साथ तो तुम और भी अच्छी लग रही हो। कल आना मत बुलना हां। बाई। वाट। क्या वाट। जो डालोक्स तुमने कहने के लिए कहा था, वो सारे वो बोलकर चला गया। कल सुबे 6 बजे वो मुझे पिक अप करने के लिए आएगा। मुझे बहुत डर लग रहा है तेजू, मैं इशादी नहीं करना चाहती। क्यू रिलाक्स जोती। वो अपने आपको ज्यादा ही स्मार्ट समझता है। क्या स्मार्ट समझता है। कल सुबे 6 बजे वो मुझे सच मुझ लेने के लिए आ गया तो। नो चांस। उसको मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। पता है वो क्या करेगा। कल वो तुम्हें फोन करके कहेगा। मुझे ये काम है, मुझे वो काम है। यही सब बहानी बनाएगा। क्या सोच रही हो। यकीन करो वो नहीं आएगा। तुम्हें डरने की जरुरत नहीं। क्यों क्यों क्या प्रॉब्लम है पता नहीं मुझे क्या हो रहा है। वैसे मैंने सब त्यारी कर ली है। तुम थोड़ा खड़की से बाहर छाक कर देखोगी। क्या हुआ है। तेंचन मिती है। जलो जल्दी नीचे ज़ू ओक्याति पिका। जोथी वह यू हाँ बोलो जोती, तुम आराम से सो रही हो, क्यों क्या हो जोती, अब क्या होना बाकी है, तुमने कहा था वो नहीं आएगा, वो नीचे आके खड़ा है, दूले की तरह सजकर, मुझे डर लग रहा है, ओके, तुम उसके साथ चली जाओ, ठीक है, तुम चाहती क्या है, मैं उस जोती, आज हमारी फर्स नैट होगी न, है, शर्मा रही हो क्या, अब हम क्या करें, कार्थिक, लगता है भाहिया को शादी की बार पता चल गई है, कार्थिक, यह लोग बहुत खुंखार है, मुझे मेरे घर पट छोड़ दू, कार्थिक, नहीं कार्थिक, कार्थिक, शोनों पार्थिक, प्peace, प्neec ऱ्रीजख ड़ं, कार्थिक, शोनों, कार्थिक, छगड़ा मत करो, कार्थिक, यहलो Rotни, कार्थिक, श्याफोज अवसक, जो जो जो, कार्थिक, और चलो जोन, कार्थिक Biz प्रि배 मदोना माज़ चुछी vrij हुष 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 जब हीरो बनने के लिए मैदान में कूधी किया हूं तो फायट करने से क्या डरना अब देखो अपने होने वाले पती के बाज़गों का जोर हुआ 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 है हुआ Alien हुआ आकपकर थाइफ पान जहिए जो परी फिले हरा घाल ओम है य हॉ ह chop ड हquito ओह ऑग हाओ हाइ हो हाँ हाँ azul तुาง कि हért बह हाइ कर दो कर दो खर फञे अज़ार है इपक்क्न! एका सो भूपनि है, अभाँ मैं रिशा दिन्जी जा गऑग सित मुथा जल्दी वक्त नहीं है सब रेडिया तुम्हारा इंसे जल्दी यह सब करने का टाइम नहीं है सीधा साथ फेरो का मंत्र बढ़ें लेकिन रुखिये जरह जो थी, मंगल सूपर खरीदे दुकान गया था दस में से मुझे तीन पसंद आए इसमें कौन सा बेस्ट है मुझे नहीं बता इन तीनों में से जो भी पसंदो तुम खुदी सेलेक्ट कर लो आए बताओ, बताओ, यह कैसे हो सकता है? कैसे? मंगल सुत्र पहना कर बीवी बनाने चले हो? मुझे विश्वास नहीं हो रहा है मुझे लड़के जौस से नफरत थी और तुम्हें लड़कियों से नफरत थी अगर मुझे से प्यार करते हो तो प्रिया और देजु से प्यार का खेल क्यों खेला? बताओ, तुम उनसे भी प्यार करते हो? मैं दस चाल चलूँगा तो तुम मुझे गारवें चाल में मात दोगी मैं ग्यारवाज चलूँगा तो तुम ग्यारा सो चाल चलोगी क्या यहर एक समझदार लड़की किस तरह बाते करती है और एक नासमझ लड़की किस तरह बात करती है इतनी भी समझनी तुमारे पास बंदरिया लगती हो तुम जोधी, मैं बस आ रहा हूँ है एक्स्कूज मी वहारे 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 लेकिन मेरी प्यारी जोती सच्चे दिल वाली जोती उसके बीच और मेरे बीच दिल का कनेक्शन है मैं तुम लोगों के लायक नहीं हूँ लेकिन एक बात है जोती मेरी प्रिया के सामने तुम दोनों मेरे लिए कोई मैने नहीं रखती थोड़ी देर पहले तुम मेंसे कौन मेरी पत्नी बनेगा ये मैं नहीं जानता था लेकिन जब तुमने मुझे पिटवाने की कोशिश की उसे वक्त तुम मेरे दिल से निकल गई इन मोहतरमा की तरह तुम्हारा भी पत्ता साफ और हां तुम्हारा प्लैन भी बढ़िया था और तुम्हारे लोग भी बहुत बढ़िया थे लेकिन हम भी किसी से कम नहीं है येस कमिंग वह क्या है न मैदम आप नहले पे धहला देगी गुंदों से पिटवा देगी इसे अमोल पाले कर समझाए क्या एक्षा नीरो है दसका सव आदमी इसके सामने आ जाना मैदम तो चीर के रख देगा अरे जोड़ना है जोड़ना क्या ओर एक्टिंग कर रहा है बहतरमा अब तुम्हें अगला बार कप करना है कैसे करना यह सोची मैं चलता हूं ठीक है उदास चारा देखकर यह मैं समझ लेना कि यह हार गया है यह खुश होता है तो उदास ही दिखता है आपकी तर अरे मार वही है यार निकल ले ए भाई तेजू और जोती तो तेरे रास्ते से हड़ गई प्रिया को वाइब बनाएगा क्या प्रिया भी नहीं है अरे बापरे फिर से तीन लड़कियों को पटा कि उनके साथ यही खेल खेलना चाहता है तो कोई नहीं चाहिए प्रिया भी ऐसी होगी किसी पर भरसा नहीं है तेजू और जोती से सीख लिया है लड़की की जात ही ऐसी होती है कहां ढूनू कहां होगी वह लड़की नो लव नो टेंचिन बोलो प्रिया प्रिया ऐसे किसे हो गया तुम तुम फिकर मत करो मैं अभी आ रहा हूं क्या हो गया कोई प्रॉब्लम है क्या क्या हुआ यार प्रिया ने क्या का बता ना उसके घर का कुट्ता मर गया है जाके शोक मनाना है इसलिए मुझे जाना पड़ेगा क्या मुसीबत है यार मुसीबत की क्या बात है इस दुनिया में आत्मी मरता है तो उसकी लाश पर रोने वाला पोई नहीं मिलता और हमें उस कुट्टे के लिए शोक मनाने के लिए जाना है एक काम करतू वहां पहुँच हम लोग भी जल्दी वहां पहुँच जाएंगे प्यार में क्या-क्या चलना पड़ता है तुम लोग मत करना क्या हालत हो गई है क्लिस्रीन लगा के रोना पड़ेगा उसे मैं बहुत प्यार करती थी आज वो मुझे छोड़के चला गया आज मेरा दिल बहुत दुखी है प्रिया छोड़ो प्रिया तुम्हारे ऐसे रहने से वह वापस नहीं आने वाला है पर कौन सुनता है मेरी प्रिया प्रिया उठो प्रिया उठो प्रिया उठो प्रिया उठो प्रिया प्रिया उठो प्रिया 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 Nothing to worry, घबरानी के कोई बात नहीं है, एक बात बताईए, सोच सोच कर इससर अचानक बेहोश हो जाने के लिए ऐसा इसके सब क्या हुआ है? वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं, डक्टर. घर में कुत्ता था, उससे वो बहुत प्यार करती थी. वो मर गया, इसलिए उसके बारे में सोच सोच कर यह हाल हो गया. सुबा से कुछ खाया भी नहीं. कुत्ते के लिए इतना टेंशन कोई लेता है क्या है? यह तो… और बेहोशी का कारण भी यही है. यह तो बहुत हाएँ. अच्छ सब्सक्राइब के ताक्राइब के दू आपको यह देने के लिए कार्थिक नि दो. क्यूस्ट उसक्यूबाश्य तो नहीं क्यूस्टॉ हुआ हूँ हुनु मेरा गॉण। कार्तिक जायरे भुख। कार्तिक है माँ कार्तिक कार्तिक कि तुम मुझे इतना चाहते हो कर दे तांकियू सो मज़ कि अंसो लगी मैं ही उसे पहचान नहीं पाया वो मुझे पसंद है एक कुत्ति के लिए इतना रो सकती है इतना तलब सकती है उसे अपने सीने से लगा सकती है वो मुझे अच्छे लगी यार एक कुत्ति की मरने का सत्मा वो सहन नहीं कर पाई जब उसे मेरे करेक्टर के बारे में पता चलेगा तो वो जाने क्या कर बैठेगी वो सहन नहीं कर पाएगी यार कल को प्रिया मेरी बन पाएगी या नहीं ये मैं नहीं जानता लेकिन मैंने उसे अपने दिल में बसा लिया है प्यार क्या होता है मैं नहीं जानता था यह मेरे लिए बस एक खेल था लेकिन आज प्रिया की वज़े से ही मैं आज यह समझ पाया हूं कि प्यार क्या होता है यह कि प्रिया का फोन है हलो प्रिया प्रिया नहीं मिस्टर रंग बदलु तेजु प्रेजी प्लीज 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 प्लीजप मैं तुम से मिलने हुँ ऊप ओगए खेल मैं से भरोसा नहीं है नो परफॉर्मेंस अगर तुम सिर के बल भी खड़े हो जाओ ना तो भी मैं विश्वास नहीं करूंगे नहीं तेजू मैं मैं आक्टिंग नहीं कर रहा हूं मैं सच कह रहा हूं ओ रेली मुझे मेरी गलती का एसास हो गया है देखो मुझे एक मौका दो बक्वास बंद करो तुम लड़कियों की साइकलोजी को अच्छी तरसे पहचानते हो ना तुझा कर देखो बेचारी प्रिया का कुट्ता मर गया उससे तुम्हारे बारे में अब पता चलेगा तो तेजू यह साइकलोजी अब क्या करोगे सिवसाइट करते हैं तो उसके लिए भी बेस्ट आप्शन चुनते हैं वैसे उसके भी बहुत सारे आप्शन्स हैं ट्रेन से कट जाओ फास ही लगा लो या जहर पीलो फोचना पड़ेगा आखों के सामने है समुंदर हलो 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 बाई हानी हलो हलो मैंने आज तक जो कहा ये उसका सुबूत है हुआ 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 है कार्थिक तीजू को तो मैं मानती हूं पागल है चोती भी पागल है क्या उसके इस तरह के फोटोस दिखाने से क्या मैं मान जाओंगी कार्थिक मैं थुम्हें जानती नहीं क्या है है हम लोग पागल नहीं तुम पागल हो ए रिया होटो क्यों फाडू नहीं तो क्या करूं चलो कार्थिक प्रिया प्रिया रोको ये हमारा यखिन करो किया प्रिया मैंने भी तुमें लोग पुष्वास की आपbol णो कि इस ने मुझे आटोवाला बनकर धोका दियाट प्रिया प्रिया हमhu से ये कहता था कि यड़के।はは От करता है उसका विश्वास मत करो जब सच्चाई जानोंगी तो बहुत पश्टाओगी तुम हाँ कि बाई कार्दिक बाई प्रिया हुँ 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 हु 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 जोतियों और तेजों ने तुम्हें मेरे खलाफ कितना बढ़काया फिर भी तुम्हें मुझ पर जरा सबी शक नहीं हुआ जहां प्यार होता है वहां शक नहीं होता और जहां शक होता है वहां प्यार कभी नहीं पलता मैं तुम पर शक कर ही नहीं सकती I love you Kartik मेरे मा बाप मेरे दोस्त कोई मुझे पर विश्वास नहीं करता सिर्फ प्रिया ही करती है आज मेरा रोने का मन कर रहा है तो मुझे रोना भी नहीं आ रहा है क्या कहूं कैसे कहूं मुझे समझ भी नहीं आ रहा है फिर भी मैं तुम दोनों से कुछ कहना चाहता हूं वरना मेर मेरा दिल मुझे माफ नहीं करेगा कि आमिन लाव कि तुम दोनों को कितना दुख पहुचा होगा यह मैं आज समझ रहा हूं सौरी तीचू मुझे माफ कर दो जोदी प्रिया ने मुझे पर विश्वास करके बहुत सारे सपने संजोई होंगे उसने तुम्हारे समझाने पर भी शक नहीं किया लेकिन आज मैं उसे सचाई बता दूगा प्रिया से मुझे कुछ भी नहीं चुपाना अगर वो मुझे प्य मैं जानता हूँ कि तुम्हें लग रहा होगा कि मैं यह दिल से नहीं कह रहा हूँ लेकिन कि आज प्रिया मुझे तुमसे कुछ कहना है कि यह ब्रदार मजे ले रहा है क्या मुझे पहचाना नहीं कैसे पहचानेगा कौन ही लोग ठीक से याद नहीं आरा तो याद इला दे क्या का चलो प्रिया चलते हैं आँ कि यह लड़की इतने हिमस से बात कर रहे है तुम्हें उतना भी धम नहीं चल बोलना चलो प्रिया चलो आप तो देता जा बेहा की इतने ही नहीं आ जेतना ठो बातके क्या यह इकर के एजया है जेतना झाई रहा तो प्रादयन कर वित अचाने कि ए्ड़कर टूमा अ थाओ कि प्रिया और कितनी लड़कियों के संदगे से खेलेगा तो क各ि के से अब जो सोच रहे हैं वह यह नहीं है कर्द टेक कि इसमें पविश्वास किया इसने करें अब जाए अब यह बिल्कुल सच कह रहे है जैसा तुम्हें प्यार करता हूँ दो और लड़कों को भी क्याता है उनमें सेक इनकी बहन है जोदी यही सच है प्रिया मैं तुम्हें बताने माला था प्रिया क्यों से पहले प्रिया मेरी बात सुरू प्रिया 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 प्यार क्या होता है यह मैं जान चुका हूँ मैं तुम से सच्चा प्यार करता हू सच के रहा हूँ प्रिया विश्वास करो प्रिया मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ प्यार की कीमत जान चुका हूँ मैं प्लीज प्रिया मेरा यकिन करो प्रिया मुझे चोड़ के मत जाओ प्यार क्या होता है ये तुम नहीं समझ सकते कार्थिंग तुम्हारे लिए तो एक नहीं तो दूसरी से ही प्रिया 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 मेरी बात तो सुनो प्रिया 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 प्रिय प्रिया प्रिया अब तो किसी भी लड़की के जंदगी चे खेल नहीं पाएगा प्रिया रवारूייםória अारूरenders अजक हम एले की आप एंग। कार्थी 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 मैं मा बोल रहे हूं बिटा कार्थी आंठी आंठी खुद को समझा लिए पच्चा तो डोंट वरी शाम को आप उसे अपने सब घर ले जा सकते हैं ओके थैंक यू डाक्टर लेकिन एक छोटी से प्रोब्लम है उसके सर पर गहरी चोट लगने की वज़े से वो अपनी याताश पूरी तरह से खोज चुका है तो इस ममले में हम कुछ नहीं कर सकते हैं और सॉरी तुम दोनों को कितना दुख पहुचा है यह मैं समझ सकता हूँ सॉरी तेजू मुझे माफ कर देना जो थे आंटी आज मैं समझी हूँ कि सच्चा प्यार क्या होता है मुझे उससे माफी मंगनी चाहिए गुनहेगार मैं हूँ आंटी मुझे लड़कों से सक नफरत थी लेकिन कार्दिक से मिलने के बाद मुझे पता चला कि प्यार क्या होता है सच्चा प्यार हम दोनों उसके गुनहेगार है कि इस सब के जिम्मेदार हम है मैं होच्चे होती वह प्रिया का ही प्यार है हम प्रिया से बाद करेंगे वह ज़रूर मांचाएगी हुआ है हुआ है का का हुआ है का हुआ है हुआ हुआ झाल झाल कार्टे तुम्हें अगर पैसे से फ्यार होता तो तुम तेजू को नहीं ठुकराते तुम्हें गुंडों से डर होता तो जोती को अपना लेते लेकिन तुम मुझसे ही सच्छा फ्यार करते हो इसलिए तुमने मुझे चुना तुम्हारा ये हाल उन दोनों ने किया है मैं उन्हें कभी माफ नहीं करूंगी मुझे पूरा विश्वास है कारते तुम भी जोती और तेजु को आमेशा के लिए अपने दिल से निकाल दोगे तुमने जो भी गलती की उसकी सजा तुम्हें मि तुम भी बिल्कुल मेरी तरह हो अब जल्दी से ठीक हो जाओ तुम्हारी प्रिया तुम्हारा इंतिसार कर रही है जिन्दगी में मैंने बहुत फ्रॉट किया है लेकिन एक और फ्रॉट करने में कोई बुराई थोड़ी है थोड़ी से चोट लगी है पर थोड़े दुनों में जखम भर जाएगा अम मैं प्रिया के साथ सुकून की जिन्दगी गुशारना चाहता हूं उसे पाने का मेरे प हुआ है अब दर्भ कैसा है पहले से बहुत कर दोंट वरी तुम्हारा ख्याल रखने के लिए मैं हूं ना रिलाक्स क्या लड़की है यार एक बात कह देता हूं मैं प्रिया के सिवाय जिन्दगी में किसी भी लड़की को नहीं देखूंगा यकेन करो ना यार कर दो